नमस्कार खबर गाउं शहर बुलिटिन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं मैं आपके साथ हर्ष चोदरी और चलिए देखते हैं गाउं से लेकर शहर तक की हर एक बड़ी खबर फटाफट अंदार्ज में भारत में करोना मामलों का रिकोर्ड स्थर प्रबढ़ना जारी है देश में पिछले 24 गंटों में रिकोर्ड सताण में 1570 नई मामले सामने आए इससे पहले 10 सितंबर को रिकोर्ड चान में 1551 संकर्मन के मामले दर्ज हुए वही 24 गंटे में 1201 लोगों की जान चली गई देश में 2 सितंबर से रगातार हर दिन 1000 से ज़्यादा लोगों की मोथ हो रही है अच्छी खबर ही है कि 24 गंटे में अब तक रिकोर्ड 18533 मरीज ठीक भी हुए स्वास्ते मंत्रालियों के ताजां अकडों के नुसायर देश में अबगुल करोना संकर्मितों की संग्या 46,60,000 हो गई इनमें से 87,442 लोगों की मोथ हो चुकी है भारतिया रेलवे आज से 80 नई विशेश ट्रेने शुरू करने जा रहा है इसके लिए रिजुरेशन की परकिरिया 10 सितंबर से शुरू हो चुकी है ये ट्रेने अभी चल रही है 230 ट्रेनों के अलावा होगी अभी चलाई जा रही विशेश से सभी ट्रेनों के परिचालन की निग्रानी की जाएगी जहां भी ट्रेन की मांग होगी वहाँ वेटिंग लिष्ट होगी वहाँ एक्च्वल ट्रेन से पहले एक क्लोन ट्रेन चलाई जाएगी जलावाट जिले के चौमेला कस्वे में मौसमी बिमारियों को देखते वे आयरुवेदिक विभाग वैवपार संकी सिंग्त तत्वा धान में दो दिवसिया काड़ा वित्रण कारेकरम आयोजीत किया गया जिसमें आयरुवेदिक चुकित सा वैवपार मंडल के सदस्यों दोरा काड़ा बनाकर कस्वे के अलग-अलग स्थानों पर निशुलक काड़ा वित्रण किया गया जिसमें मौसमी बिमारियों सिस्वास्त ठीक रहे कारेकरम की शुरुवात ग्राम पंचैत सरपंच प्रेमलता भंडारी वायोवेदिक चुकित सा प्रभारी शाम सुन्दर जोशिक द्वारा की गई जहां सोशल जिसेंसिंग की पालना करते वे कस्वे के सेंक्डों लोगों ने काड़ा पिया सूरतगर में लालगर से चलकर बठिंडा दिली के रस्ते डिप्रुगड को जाने वाली ट्रेन अवद असम एक्सप्रेक सा शनिवार से पत्रियों पर फिर से दोड़ेगी माल से बंद यह ट्रेन रेलवे बोर्ड के काफी प्रयास के बाद शनिवार से पत्रि पर आ जाएगी लगवक चैमाईने बंद रहने से इस ट्रेन के यात्री बहुत परिशान थे थताओने लीची पाहनों से के दोना किराया देकर यात्रा करनी पड़ रही थी यह ट्रेन राजस्तान के लालगड से चलकर डबावाली बठिंडा जाकल रहो तक बहद्रुगड से होते वे दिल्ली पहुँचती है वा यूपी बिहार के दस्ते आसम के डिबूरुगड पहुँचती है ट्रेन के सीटिंग अरेजमेंट में रेलवे की तरब से कुछ बदलाव किया जा रहे हैं रेलवे के बीकानेर मंडल के मीली जान करें उसाइट ट्रेन में सभी कोच रिजुबरेशन होंगे समाने टिकट पर यात्री यात्रा नहीं कर सकेंगे दिलवाड़ा शहर का सुभाष नगर थाना इलाके में स्किल डिवलोप्मेंट के नाम पर एकर टावर में डेड़ सो से अधिक बच्चों ने उड़ाई करोना गार्ड लाइन की धचियां मोके पायर पुलिस ने कारवाई को अंजाम दिया सुभाष नगर थाना परभारी पुश्पा का सोचिया ने बताय कि शुकरबार को दोपैर थाने पर सुचना मिली कि मालन चेतर में पुजा टावर की छट पर बड़ी संक्या में छात्रों को बेटाकर कोचिंग करवाई जा रही है इस दोरान शोसर जिस्टेंसिंग की पाल सर जिस्टेंसिंग की पालना नहीं की जारी थी पुलीस को मोके पर कोचिंग कराने वाले तीन सीखशक भी मिले अलवर के बानसुर से बड़ी खबर अलवर के बानसुर में यूवक ने गले में फांसी का फंदा लगा कर आत्म हत्या कर ली अग्यातकार्णों के चलते यूवक ने फांसी का फंदा लगाया बांसुर के गाउं शाहपूर के बश्टन के घटना है जहां सूचना पर बांसुर थाना पुलिस मोक्यों पर पहुंची वही यूवक शाहपूर निवासी बताया जा रहा है हालां कि अभी यूवक के आत्म हत्या के कारणों का पता नहीं चल सका जैसलमेर के कोविन सेंटर के बात्वों में गिरकर करोना संक्रमित मरीज लादूराम जोशी की मोत हो गई थी जिस पर परिजन ना रोक लगाया कि कोविन सेंटर में काफी देर तक परिजन साहता के लिए पुकार करता रहा लेकिन जिला परशासन और मेडिकल विबाग ने उ जैसलमेर पहुंची जैसलमेर पहुंचे जैसलमेर पहुंचने पर सभी लोग स्वरगिय लादूराम जोशी के आवास पर पहुंचे परागे जीवापडोद में विदुद वितरन करमचारी उनियन द्वारा अपनी मांगों को लेकर मुख्यमंत्री के नाम उपण अधिकारी को ग्यापन सोपा ग्यापन में विदुद करम्यों को चिकित सा वे पुलिस विबाग के समान ही पुरो वेतरन दिलवाने और वेतरन कटोती नय करने समेते 5 मार्च 2020 का स्तगित वेतर दिलवाने की मांग की कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता डॉक्टर हरी सिंग का शुकरवार श्याम राजदानी जैपुर के ESCC अस्पताल में निधन हो गया कॉंग्रेस पर्देशा द्यक्ष गोविन सिंग डोट आसरा और बीज़पी पर्देशा द्यक्ष सर्थिश पुनिया साइत कई नेताओं ने डॉक्टर हरी सिंग के निधन पर गहरा शोक जताया डॉक्टर हरी सिंग के निधन से कॉंग्रेस में वेबाकी से एक युग का अंत हो गया जिसे वेबाकी और सपार तरीके से हरी सिंग अपनी बात रखते थे उतना साहल्स अब के निताओं में नहीं देखने को मिलता राजसान में करोना संकरमन नित ने रिकोर्ड बना रहा है एक दिन पहले गुरुवार को रिकोर्ड 1640 पोजिटिव मरीज पाए गए जिन में शुक्रवार को सुभै की रिपोर्ट में 740 और नहीं मरीज सामने आए शुक्रवार को सुभै नो बजे तक बीते 36 गंटों में राजसान में 283,280 ने पोजिटिव मरीज सामने आ चुकी है इस साओधी में कुल 21 पीडित यानी जान गवा चुकी है और राजे में पोजिटिव मरीजों के सांकड़ा अठाण में 1160 तक पहुँच गया स्वास्तव बिबाकी और से जारी बुलेटिन के नुसार शुक्रवार की सुभै रिपोर्ट में 740 और ने पोजिटिव दर्ज किये गए सुभै नो बजे तक 12 गंटों में करोना से साथ और लोगों की मौत हुई तुर परदेश के पुरो मोक्या मंत्री और सपा के राश्ट्र अधिक्ष अखिलेश यादों ने ट्वीट कर युवाओं से अपील की कि बेरोजगारी के खिलाफ दिये जालाने की अपील की थी उन्होंने का कि आपकी अवाज सरकार के कानों तक पहुँच जाए बेरोजगारी के लड़ाई में उनका साथ देने की जरूरत उन्होंने का कि देश और परदेश में बेरोजगारी को पर्मुक मुद्दा बनाया है देश में बेरोजगारी गरीवी बुक्मरी बड़ी है असलम खाग आलिब खान अवीश, एक्राम तरुकी आलम राइन अबास खाग आदी मुझूद रहे यूपी के पेली भीट में से खबर जहां तेज गती से आ रही कारचालक ने बाइक सवार को टक्र मार दी जिसमें दो किसान यूवकों की मोके पर ही मौत हो गई फिलाल इस बुलिटिन में इतना ही और तमाम कबरों के लिए आप बने रहे हमारी साथ नमस्कार